हेलो माय स्टूडेंट्स, मैं Anup Sir, मेरे क्लास में आपका बहुत बहुत स्वागत है बच्चों। तो आज आप लोग को बताने जा रहे हैं कि परक्विजिट्स क्या होता है। ये इनकम फ्रॉम सैलरी का रिवीजन का पार्ट टू है। जो पार्ट वन जो बच्चे नहीं देखे जल्द से जल्द जाके आप लोग पार्ट वन भी इसका देख ले, पूरा का पूरा सैलरी अच्छा से समझ में आ जाएगा। तो चलिए आज कुछ टॉपिक पे बात करते हैं परक्विजिट्स। देखिए बच्चों, परक्विजिट्स क्या होता है कि सैलरी और अलाउंस के अलावा अगर आपको कुछ बेनिफिट देता है, ठीक है, क्या देता है बच्चों, कुछ बेनिफिट देता है, कैश नहीं देगा, कुछ बेनिफिट देता है in addition to salary. Salary के अलावा अगर आप लोग को कुछ फैसिलिटी देता है, बेनिफिट देता है, ये पर्सनल होगा। क्या होगा, पर्सनल होगा, ठीक है। तो उसको क्या बोला जाता है, परक्विजिट्स बोला जाता है। जैसे इसमें से बहुत इंपॉर्टेंट हम लोग का आता है हमेशा rent free house. क्या आता है बच्चों, rent free house और कार, ये दोनों लगभग क्वेश्चन में रहता ही रहता है। तो देखिए, अगर आपको घर रहने के लिए अगर दिया गया है rent free house, नाम ही है rent free house, अगर आपको दिया गया तो अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है तो एज पर गवर्नमेंट रूल, ठीक है, गवर्नमेंट के रूल को क्वेश्चन में दिया हुआ रहेगा, आप लोग को सोचने का जरूरत नहीं है, जितना रहेगा प्लस कभी भी फर्नीचर रहेगा। देखिए हाउस दो तरह का होता है, फर्निश एक अनफर्निश। फर्निश मतलब एसी फर्नीचर सब जो मिल लगा हुआ के दिया जाता है उसको बोलते हैं फर्निश हाउस, और जो विदाउट सिर्फ खाली मकान दे दिया जाता है वो बोला जाता है अनफर्निश हाउस। तो कुछ नहीं, वैल्यू ऑफ अनफर्निश हाउस में अगर हम लोग दस परसेंट जोड़ देते हैं फर्नीचर का तो फर्निश हाउस बन जाता है, ठीक है। तो अगर फर्नीचर का टेन परसेंट जोड़ देंगे तो वैल्यू ऑफ फर्निश हाउस हो जाएगा। लेकिन ये बहुत कम आता है, ये हम लोग को ज़्यादा आता है, ठीक है, कि rent free house अगर एकोमोडेशन या house is own by employee, मतलब अगर आप जिसके पास काम कर रहे हैं, आपको रहने का जो मकान दिया जा रहा है वो खुद कंपनी का है, खुद फर्म का है, तब क्या होगा? तब देखिए पॉपुलेशन पर डिपेंड करता है। अगर जहाँ पर आपको सर्विस दिया गया है तो जहाँ पर रहने के लिए दिया गया है, अगर दस लाख से कम है तो साढ़े सात परसेंट ऑफ सैलरी, और अगर पॉपुलेशन दस लाख से ज़्यादा लेकिन पच्चीस लाख से कम है तो टेन परसेंट ऑफ सैलरी, और पच्चीस लाख से अधिक है तो आप लोग को फिफ्टीन परसेंट ऑफ सैलरी लगेगा, ठीक है। अब सबसे बड़ा बात है कि हम लोग का इसमें सैलरी क्या यूज करेंगे, तो सुन लीजिए, सैलरी हम लोग यूज करेंगे salary, basic salary plus DP, DA term and condition रहेगा तो fee, commission, bonus, all taxable allowance, ठीक है, ऑल taxable allowance. उसके बाद अगर मान लीजिए तो हो गया हम लोग का कि घर अगर उसका अपना है तो, अगर घर मान लीजिए उसका अपना नहीं है, रेंट पे लेके दिया है तो सैलरी का फिफ्टीन परसेंट या तो रेंट पेड, ठीक है, सैलरी का फिफ्टीन परसेंट या तो रेंट पेड, दोनों में से जो कम रहेगा वो value of rent free house होगा। अगर जो भी फैसिलिटी मिलता है, अगर उसमें से एम्प्लाई अगर कुछ कंट्रीब्यूट करता है वो माइनस कर दिया जाता है, ठीक है बच्चों। तो हो गया हम लोग का क्या, value of rent free house आप लोग समझ गए। गवर्नमेंट एम्प्लाई और नॉन गवर्नमेंट एम्प्लाई में अगर घर अगर ओनर का है तो, अगर घर ओनर का नहीं है तो, ठीक है। तो ये दो टॉपिक हम लोग का क्लियर हो गया। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लास्ट में ले लीजिएगा। अभी पहले देखिए कार, ठीक है, कार फैसिलिटी भी मिलता है। अब कार क्या हो सकता है, car own by the employee. अगर मान लीजिए कार जो है एम्प्लॉयर का है, ठीक है, आपको कार का फैसिलिटी मिला, उसमें से फैसिलिटी ऑफ वन कार, मान लीजिए आप लोग को वन कार का फैसिलिटी मिला है, तब इसमें बात हो सकता है कि जो एक कार आपको मिला है अगर पूरा ऑफिस यूज के लिए यूज हो रहा है तो उसका वैल्यू हम लोग क्यों देंगे, तो नील हो जाएगा। दूसरा, अगर कार सिर्फ प्राइवेट यूज के लिए होता है तो रनिंग एक्सपेंसेस प्लस जितना कार का कॉस्ट है, ध्यान देना जितना कार का कॉस्ट है उसका टेन परसेंट और ड्राइवर कॉस्ट, अगर ड्राइवर का सैलरी या कुछ दिया हुआ ड्राइवर प्रोवाइड किया गया है तो। उसके बाद अगर कार मिक्स यूज होता है, ये ये हम लोग का ज़्यादा टॉपिक आता है कि कार कुछ ऑफिस यूज के लिए भी होता है और प्राइवेट यूज दोनों के लिए होता है, तब क्या होगा बच्चों, तब देखिए अगर अब उसमें डिपेंड करना, जैसे मिक्स यूज आ जाए तुरंत ध्यान देना है कि एक्सपेंसेस कौन बियर कर रहा है, एक्सपेंसेस कौन बियर कर रहा है। अगर ऑल एक्सपेंसेस ऑनर दे रहा है तो छोटा कार है तो अठारह सौ रुपये पर मंथ वैल्यू होगा, लार्ज कार है तो चौबीस सौ रुपये पर मंथ होगा। और ड्राइवर अगर रहेगा, ड्राइवर अगर रहेगा तो नौ सौ रुपया पर मंथ। अगर एक्सपेंसेस खुद एम्प्लाई, प्राइवेट लोग खुद एम्प्लाई देता है तो छोटा कार है तो छः सौ, बड़ा कार है तो नौ सौ, ड्राइवर का तो नौ सौ फिक्स है, ठीक है, अगर रहेगा ड्राइवर प्रोवाइड रहेगा तो। अगर एक से अधिक कार है तो फर्स्ट कार को मिक्स यूज मान लेना है और बाकी कार को प्राइवेट पर्पज से मान लेना है, ठीक है। तो आप लोग को आज का क्लास में दो टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ये जो आप लोग को हम आज बताए बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, तुम अच्छा से याद कर लीजिएगा ना, बहुत इसमें स्टूडेंट आके फंस जाता है इसमें कि rent free house का वैल्यूएशन कर, कैसे करते हो, कार का वैल्यूएशन कैसे करते हैं, और सबसे बड़ा बात है नोट्स, ठीक है। तो आप लोग नोट्स हम बहुत अच्छे तरीके से आप लोग को लिख दिए हैं, इसको अच्छे से लिख लीजिए तो आप लोग के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा।